नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो गाइज आज हम आपके लिए एक ऐसे बंदे की स्टोरी लाए जो आपको बहुत मोटिवेट करेंगे, कैसे इन्होंने कोविड के क्राइसिस को पहले ही जो है इन्होंने प्रेडिक्ट कर लिया था और उसमें इन्होंने जो है दो बिलियन यूएस डॉलर कमाए और कैसे इन्होंने shortselling में जो है अपनी ईगो की वजह से जो है चार बिलियन यूएस डॉलर जो है गवाए थे। सारा हम आपके लिए क्लियर करेंगे इसमें और आप लोग इससे काफ़ी कुछ सीखेंगे और काफ़ी मोटिवेट होंगे कैसे आप जो है मार्केट में सब कुछ गवा के फिर से जो है वापस सब कुछ कमा सकते हैं। तो वीडियो के एंड तक जो है गाइस ज़रूर बने रहिएगा। तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे BILL ACKMAN के बारे में, one of the most reputed hedge fund manager America के, जिन्होंने जो है कोविड का क्राइसिस बहुत पहले जो है प्रेडिक्ट कर लिया था। जिस टाइम सब कह रहे थे कि ये कुछ नहीं, ये एक छोटा मोटा जो है ज़ुकाम है, यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला, पर इन्होंने एक महीने पहले ही जो है प्रेडिक्ट कर लिया था। ये वीडियो आप इनकी एक महीने पहले की देख सकते हैं।
I felt, you know, it's really, I've never had this experience before in my life. The closest I had was the financial crisis where I'm saying, you know, things are coming, <laughs> you know, bad stuff's coming. Um, but this was a, a feeling like I've never had, like there's a tsunami coming, right? The tsunami's coming in. You feel it in the
कैसे इन्होंने दो बिलियन यूएस डॉलर कमाए, हम आपके लिए जो है क्लियर करेंगे। तो गाइस जब आप ट्रेडिंग करते हैं फ्यूचर्स में, आपको पता है आपके वहाँ दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप जो है एक पुट ऑप्शन ले सकते हैं या तो आप एक जो है कॉल ऑप्शन ले सकते हैं। आपको पता है पुट ऑप्शन एक टाइप की shortselling होती है और कॉल ऑप्शन एक तरह की जो है लॉन्ग होती है। तो गाइस इसी तरह BILL ACKMAN ने जो है क्रेडिट स्वैप द्वारा जो है दो बिलियन कमाए। तो गाइस इसमें ऐसा होता है, इसमें जो है एक आदमी अगर आप फॉर एग्जांपल आप बैंक से लोन लेते हैं तो BILL ACKMAN आपके अगेंस्ट बैट करेगा कि आप लोग जो है डिफ़ॉल्ट करेंगे, जिससे आने वाले टाइम में जो बैंक है उन्हें BILL ACKMAN को जो है प्रीमियम भरना पड़ेगा अगर आप लोग डिफ़ॉल्ट करते हैं। लेकिन BILL ACKMAN को पहले जो है प्रीमियम देना पड़ता है उस चीज़ के लिए, क्रेडिट स्वैप के लिए। और BILL ACKMAN ने गाइस वही किया था। ऐसे कोविड का जो है क्राइसिस आया, BILL ACKMAN का कन्विक्शन इतना स्ट्रांग था गाइस कि उन्होंने कह दिया था कि बहुत लोग जो है डिफ़ॉल्ट करेंगे और BILL ACKMAN ने जो है शॉर्ट मारना शुरू कर दिया और जो है भरपूर मात्रा में जो है शॉर्ट के इनकी कन्विक्शन इतनी ज़्यादा थी और इनकी कन्विक्शन बिल्कुल ठीक बैठी। आपको पता है जब कोविड क्राइसिस आए तो इकोनॉमी की हालत क्या हो गई थी अमेरिका में और मार्केट कैसा क्रैश हुआ था, जिससे इन्होंने जो है गाइस दो बिलियन का प्रॉफिट कमाया था अपनी उस शॉर्ट ट्रेड से और काफ़ी तगड़ा पैसा जो इन्होंने मार्केट में कमाया। तो गाइस यही आपने मार्केट में सीखना है। आप लोगों को अपनी जो आपकी ट्रेड है उसमें इतना कन्विक्शन होना चाहिए कि आप उसमें ऑल इन जाने को तैयार हो। आपको पता है कि आप लोग इसमें सही बिल्कुल ठीक बैठोगे, आप लोगों को बिल्कुल भी जो है लॉस नहीं होगा। तो BILL ACKMAN ने यही किया था गाइज, अपनी कन्विक्शन पे जो है भरोसा लिया और अपने ऊपर भरोसा रखा और जो है इस कोविड क्राइसिस का फ़ायदा उठाया। जब पूरी दुनिया रो रही थी तो BILL ACKMAN जो है बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमा के आराम से अपने घर में जो है इंजॉय ले रहा था। तो गाइस इस तरह से जो है BILL ACKMAN ने बिग शॉट किया था। हमने आपको सिंपल लैंग्वेज में बताया कि इन्होंने जो है उन लोगों के अगेंस्ट बैठ के जिन्होंने बैंक से लोन लिया था कि इनको पता था कोविड क्राइसिस की वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा क्रंच जो है इकनॉमी में आएगा, जिसकी वजह से जो है लोग डिफ़ॉल्ट करेंगे और इन्होंने जो बैंक में जो है इनको प्रीमियम इन्होंने शॉर्ट रेट से लिया है, उस पर बैंक को इन्हें काफ़ी बड़ा जो है प्रीमियम देना पड़ेगा। तो गाइस इस हिसाब से, इस इस तरह इन्होंने जो कोविड क्राइसिस में जो है क्राइसिस का फ़ायदा उठा के बिलियंस ऑफ़ डॉलर कमाए। लेकिन गाइस ऐसा नहीं है कि BILL ACKMAN हमेशा जीतते ही हैं, इनकी एक स्टोरी बहुत खतरनाक है। तो गाइस अमेरिका में एक हर्बल लाइफ न्यूट्रिशन कंपनी थी जिसे BILL ACKMAN शॉर्ट करके बैठे थे। इन्होंने ये सोच लिया था कि ये कंपनी को ये शॉर्ट करेंगे क्योंकि इनकी कन्विक्शन इतनी जो थी स्ट्रॉन्ग थी, क्योंकि ये कह रहे थे ये इस कंपनी में जो एक पिरामिड स्कीम चली हुई है और ये कंपनी आज नहीं तो कल जो है डिफ़ॉल्ट करेगी। इस कंपनी में जो है कोई भी कन्विक्शन नहीं, ये आज नहीं तो कल जो है काफ़ी ज़्यादा जो है क्रैक हो गया और इसमें काफ़ी बड़ा जो है हमें एक गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन जो है कार्ल आइकन, आपको पता है ये भी एक बहुत तगड़े जो है फंड मैनेजर है। अगर आप कार्ल आइकन के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, हम इनके बारे में भी आपको स्टोरी लाएंगे। तो गाइस कार्ल आइकन को जो है पता लग गया कि BILL ACKMAN जो है काफ़ी शॉर्ट है और काफ़ी ज़्यादा इन्होंने जो अपनी पोजीशंस को शॉर्ट बनाया है और हैवी पोजीशन है। तो कार्ल आइकन ने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलके जो हेज फंड मैनेजर थे खुद, उनके साथ मिलके जो है लॉन्ग पोजीशंस बनाना शुरू कर दिया। काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है लॉन्ग पोजीशन इस स्टॉक में बनाना शुरू कर दिया। लेकिन BILL ACKMAN जो है बैठे रहे बैठे रहे क्योंकि उन्हें लग रहा था कि उनकी कन्विक्शन बिल्कुल सही हो सकती है, वो गलत नहीं हो सकते। लेकिन आखिर में उन्हें जो है गलत होना पड़ा साबित गाइस और उन्हें जो है शॉर्ट स्क्वीज कर दिया उनकी पोजीशन से और उन्हें तकरीबन गाइस चार बिलियन यूएस डॉलर का उस टाइम नुकसान झेलने को मिला। ये इनके कोविड क्राइसिस की प्रेडिक्शन से पहले की बात है गाइस, जिसकी वजह से इनका हेज फंड जो है गाइस तकरीबन तकरीबन बंद होने के कगार में आ गया था और इनकी रेपुटेशन बहुत ज़्यादा जो है ख़राब हो चुकी थी। तो गाइस हमें इससे ये सीख मिलती है कि हमें मार्केट में कभी भी जो ईगो पे काम नहीं करना चाहिए। हाँ, हमें लगे कि हम लोग जो है ट्रेड बिल्कुल सही बिठा सकते हैं, वहाँ हमें बैठना चाहिए। लेकिन जहाँ हमें लगे कि लॉस हो रहा है और इससे ज़्यादा लॉस हम झेल नहीं सकते, वहाँ पे थोड़ा लॉस खा के जो है निकल जाना चाहिए। बाद में जो है वो लॉस इतना बड़ा ना हो जाए कि आप लोगों को अपना बोरिया बिस्तर पैक करके ही हमेशा के लिए मार्केट से संन्यास लेना चाहिए। तो गाइज़ ये थी BILL ACKMAN की स्टोरी, कैसे इन्होंने कोविड क्राइसिस में दो बिलियन यूएस डॉलर कमाए और कैसे इन्होंने चार बिलियन यूएस डॉलर जो है गवाए, बिल्कुल आसान शब्दों में। अगर आप लोग ऐसी और जो है वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को गाइज लाइक कीजिए। अगली स्टोरी हम आपके लिए जो है जॉर्ज सोरोस के बारे में लाएंगे। तो thank you guys video देखने के लिए।